ओम नमः शिवाय। जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं falgun maas के सोमवार के दिन भगवान कृष्ण और शिव की यह कथा, बाल कृष्ण और शिव मिलन की लीला। जब भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म हुआ, तब उस समय भोले बाबा समाधि में थे। जब वह समाधि से जागृत हुए, तब उन्हें मालूम हुआ कि भगवान श्री कृष्ण ब्रज में बाल रूप में प्रकट हुए हैं। यह सुनकर बाबा भोलेनाथ ने बाल कृष्ण के दर्शन के लिए विचार किया और साधु रूप रखकर अपने दो गण श्रृंगी व भृंगी को अपना शिष्य बनाकर चल दिए। भगवान शंकर अलख जगाते हुए गोकुल पहुँचे। शिवजी नंद भवन के द्वार पर आकर खड़े हो गए। तभी नंद भवन से एक दासी योगी रूप में आए शिवजी के पास आई और कहने लगी कि यशोदा जी ने ये भिक्षा भेजी है, इसे स्वीकार करें और लाला को आशीर्वाद दें। शिव बोले, मैं भिक्षा नहीं लूंगा। गोकुल में यशोदा जी के घर बालक का जन्म हुआ है, मैं उनके दर्शन के लिए आया हूँ, मुझे लाला के दर्शन करने हैं। दासी ने अंदर जाकर यशोदा माता को बताया। यह सुन यशोदा जी को बड़ा आश्चर्य हुआ। उन्होंने बाहर झांक कर देखा कि साधु खड़े हैं, जिन्होंने बाधांबर पहना है, गले में सर्प है, भव्य जटा है, हाथ में त्रिशूल है। यशोदा माता ने साधु शिव जी को प्रणाम करते हुए कहा कि मैं लाला को बाहर नहीं लाऊंगी, आपके गले में सर्प है, जिसे देखकर मेरा लाला डर जाएगा। शिव जी बोले कि माता, तेरा लाला तो कालों का काल है, ब्रह्मा का ब्रह्मा है, वह किसी से नहीं डर सकता, उसे किसी की भी कुदृष्टि नहीं लग सकती और वह तो मुझे पहचानता है, वह मुझे देखकर प्रसन्न होगा। माँ, मैं लाला के दर्शन के बिना ना ही पानी पीऊंगा और ना ही यहाँ से जाऊंगा और यही आपके आगमन में ही समाधि लगाकर बैठ जाऊंगा। शिवजी नंद भवन में आशेश्वर महादेव के मंदिर में श्री कृष्ण के दर्शन के लिए बैठ गए।
थोड़ी देर बाद बाल कृष्ण ने ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर दिया। माता यशोदा ने उन्हें दूध पिलाया, झूला झुलाया, खिलौने आदि देकर चुप कराने की बहुत कोशिश की, परंतु लीलाधर चुप नहीं हुए। तभी दासी बोली, माता, मुझे लगता है आँगन में जो साधु बैठे हैं, उन्होंने ही लाला पर कोई मंत्र फेरा है। तब माता यशोदा ने सांडिल्य ऋषि को लाला की नज़र उतारने के लिए बुलाया। सांडिल्य ऋषि समझ गए कि भगवान शंकर ही कृष्ण जी के बाल स्वरूप के दर्शन के लिए आए हैं। तब उन्होंने माता यशोदा से कहा, माता, आँगन में जो साधु बैठे हैं, उनका लाला से जन्म जन्म का रिश्ता है, उन्हें लाला का दर्शन करवाइए। तब माता यशोदा ने लाला का सुंदर श्रृंगार किया और बाल कृष्ण को पीताम्बर पहनाकर शिव जी को अंदर बुलाया। जब श्री कृष्ण और शिव जी की आँखें मिली तो लाला हंसने लगा और शिव जी लाला को देख अति आनंद हो उठे। यह देख माता यशोदा को आश्चर्य हुआ कि अभी तो लाला इतना रो रहा था, अब हंसने लगा। माता ने शिव जी को प्रणाम किया और लाला को शिव जी की गोद में दे दिया। माता यशोदा ने शिव जी से लाला को नज़र न लगने का मंत्र देने को कहा। योगी रूपी शिव जी ने लाला की नज़र उतारी और बालकृष्ण को गोद में लेकर नंद भवन के आँगन में नाचने लगे। पूरा नंदगांव शिवमय बन गया। आज भी ऐसा प्रतीत होता है जैसे नंदगांव पहाड़ पर है और नीचे से दर्शन करने पर भगवान शंकर बैठे हैं। शिव जी योगीश्वर हैं और श्री कृष्ण योगेश्वर हैं। तभी शिव जी ने श्री कृष्ण की स्तुति की। भगवान श्री कृष्ण भगवान श्री शिव से कहते हैं, मुझे आपसे बढ़कर कोई प्रिय नहीं है। आप मुझे अपनी आत्मा से अधिक प्रिय हैं।